आज भी जब मैं उस दिन को याद करता हूं तुम्हें रिलू काँ पुटती हैं समझनी आथा कि जो भी मैंने देखा क्या वो सच था या फिर कोई भ्रह्म क्या आप भूत प्रेद प्रविश्वास रखते हैं अगर दस साल पहले यही सवाल आप मुझ्सिव करते तो मेरा दोस्त की शादी को अटेंड करने गाउं चाह रहा था बस कंडुक्टर को जब मैंने गाउं का नाम बताया वो तो लाग चौक सा गया और मेरी तरफ अजीव नजरों से देखना लगा उसने मुझसे कहा कि ये गाड़ी उस रास्ते नहीं जाती क्योंकि बारिश की वज़े से वो रास्ता बंद हो चुका है और अगले स्टॉप पर उतर की मुझे पैदल जाना पड़ेगा मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था सो मैंने टिकेट ले लिया रास्ता बड़ा ही लंबा था सो मैं थोड़ी देर के लिए सो गया लगबग रात के दस बचे गाड़ी उस स लेकिन पहले ही मुझे बहुत देर हो चुकी थी इसलिए कंड़क्टर को धन्यवाद देते हुए मैं पस से नीचे उतर गया मैंने मुड़कर देखा तो कंड़क्टर अभी भी मेरी दरफ देख रहा था मानू जैसे उसे मेरी बड़ी चिंता हो रही थी बस निकल गई और उस सुनसान रास्ते में अकेला रह गया मैं बस के जाने के बाद वो रास्ता और भी सुनसान लगने लगा अंधेरा काफी खना था और मेरे पास टॉर्च भी नहीं थी सो मैंने अपने मुबाइल की लाइट हॉन की और जंगल के रास्ते की और बढ़ गया मैं थोड़ी दूर चला था कि अचानक बारेश शुरू हो बे मैंने अपना चाता निकाला और मुबाइल की धुंदली सी रोश्णी में आगे बढ़ने लगा लेकिन अचानक मेरे मुबाइल की टॉर्च बंद होने लगी मेरा मुबाइल स्विच्ट अफ हो गया रह रह कर मुझे कंड़क्टर की बातें याद आ रही थी मैं अपने आपको कोसने लगा काश मेंनों उसकी बात मालनी होती लेकिन हम मेरे पास कोई चारा नहीं था मैंने हिम्मत बांदी और आगे बढ़ने लगा तब ही किसी लड़की की आवाज मेरे कानों पर आई क्या आप गाव की तरफ जा रहे है वो लड़की बहुत ही सुन्दर थी उसके बाजू में एक बूढ़ा सा आदमी हाथ में लाल्टेन लिए खड़ा था मैंने उसकी आँखों में देखा और मैं एकदम सहम सा गया उसकी आँखे मुझे बड़ी अजीब ढंग से खूर रही थी चलो बाबुजी साथ में चलते है बिना कुछ कहे मैं उनके साथ चलने लगा मुझे एक बात बड़ी अजीब लगी इतनी बारिश हो रही थी लेकिन उनके पास चाता नहीं था उस बूढ़े आदमी ने अपने पूरे बदन पर एक कंबल लपेट लिया था और वो लड़की तो बारिश में पूरी भीएक चुकी थी मैंने उसकी तरफ देखा सच में वो बहुत ही सुन्दर थी जी आप चाहें तो मेरा चाता ले लिजे मैंने उस लड़की से घुजारिश की जी नहीं उसके कोई जरूरत नहीं और इतना कहकर वो मेरे पास आई और मेरे साथ एक ही छाते में चलने लगी सच कही है तो मुझे ये रात बड़ी अच्छी लगी थी लेकिन जैसे ही छाता पकड़ने के लिए उसने मेरे हाथों को चुआ मैं चौप क्या क्या हुआ उसने मुझसे पूछा कि के साथ एक ही छाते में चलते हुए मैं रुबांचित हो रहा था आप गाउ नजदीक आ गया था मुझे दूर से घरों में जलते टिम टिमाते हुए दियों की रोशनी रिज़रा रही थी मैं उस रास्ते से आके पढ़ा लेकिन मैंने देखा कि वो लड़की और वो पूरा आत्मी एक तुम से रुख गए क्या हुआ आप रुखे क्यों मैंने उसे पूछा आप गाउ में नहीं आने वाले जी हम गाउ नहीं आते हमारा लॉज है यहाँ पर कभी वक्त मिले तो आईएगा जरूर उस लड़की के हाँ तो मैं चाता देखे मैं आगे पढ़ा अचानक मुझे याद आया कि मैंने उस लड़की का नाम तो पूछा ही नहीं अपने आपको कोस्ता हुआ मैं पीछे मोड़ा और मेरे पाउं तले जैसे जमीन खिसा की गई वहाँ पे कोई भी नहीं था मैं आके भाड़ भाड़ कर देखने की कोशिश करने लगा अचानक फिर से बचली कड़की अब फिर जो मैंने देखा मैं आज तक उसे बला नहीं पाया हूँ उनकी आखें उफ उसमें तो जैसे जान ही नहीं थी लेकिन फिर भी वो मुझे ही गूर रही थी चेरा सफेद मानो जैसे उनका खून ही सूप चुका हूँ वो मेरी तरब देखकर मुस्कुराई उसके सारे दाथ सड़ गए थे हमारा रौज है यहाँ पर उसकी आवाज मानो किसी कब्र से आ रही हो इतनी भयानक थी मेरे हाथ पाउं कापने लगे मुझे उस कंड़क्टर की बताई हुई बात याद आ गई उसने मुझसे कहा था कि रास्ते में अगर कोई पुकारे तो रुकेगा वक्त इतनी बारिश में भी मुझे पसीना आने लगा और फिर अपनी चान हतेली पर रखकर मैं वहाँ से भाग निकला पता नहीं मैं कितनी देर भाग रहा था गाउं में पहुशते ही मैं बिहोश होगे गिर गया उसके बाद क्या हुआ मुझे नहीं पता लेकिन दो दिन बाद मुझे होश आया थम मेरे दोस ने मुझे बताया कि पछले दो दिन से मुझे देज बुखान था और मैं अपनी पिहोशी में अज़ीब अज़ीब बातें बड़े बढ़ा रहा था मैंने अपने दोस को उस रात क्या हुआ वो सब बात बताई जिसे सुनकर मेरा दोस्त भी खबरा किया उसने मुझसे उस गाउ में घटी हुई एक हकीकत बताई जिसे सुनकर मेरे रोंग टे खड़े हो गए वो कहानी कुछ इस प्रकार थी उसी गाउ में एक लौज था जिसे एक बुणहा अदमी और उसकी का वादा किया और फिर वो शहर चला गया वो लड़की उसकी लौटने की इंतजार की रहा देखने लगी मगर वो लड़का लौटकर कभी नहीं आया गाउं के लोग अब उस लड़की का मजाक वड़ाने लगी उसे तंग करने लगी उनका लौज बंद हो गया वो अदमी और लड़की दोनों यह अब अकेले पड़ गए लड़की का हाल तो बहुत ही पुरा था वह पागलों जिससे बरताव करने लगी थी उस पूरे से अपनी नातिन का यह हाल परदाश नहीं हुआ एक रात को दोनों चंगल की तरफ निकल पड़े और एक पेड़ से न मुफानी रात याद आती है तो मैं जहन से नहीं सूपाता अब आप ही पताईए उस रात जो भी मैंने देखा या फिर महसूस किया वो सच था या फिर मेरा भ्रम हाँ आपको क्या लगता है क्या भूत प्रेथ सच में होते हैं